हेलो आजम करने वाले हैं दिवाली पर एक नेबन तुछ लिए स्टार्ट करते हैं हमारा देश अनेक धर्म संप्रदायों जातियों का अदबुत संगम है दिपावली भी भारतियों दुआरा मनाया जाने वाला एक महत्वु पूर्ण पर्व है दिपावली दो शब्दों से मिलकर बना है दीप प्लस अवली अर्थार्थ दीपों की पंक्ती इस दिन दीप जलाने का विशेश महत्व है दिपावली का पूरानिक पर्व एवं एतिहासिक द्रिस्टी से भी विशेश महत्व है एक मान्यता के अनुसार भगवान श्रीराम लंका के राज्या रावन को मार कर सीता और लक्समन के साथ अयोध्या वापस लोटे थे उनके अयोध्या वापस आने की खुशी में अयोध्या वासियों ने दीपकों की पंक्तियां जला कर प्रकाश किया तभी से इस दिन दीपकों की पंक्तियां जलाने का महतु है दिपावली का पर्व कार्तिक मास की अमावस्या के दिन मनाया जाता है दिपावली से पर्व दिपावली और उससे पूर्व धनतेरस का पर्व होता है दिपावली के अगले दिन गौवर्धन पूजा तथा उसके अगले दिन भायदूज का त्योहार होता है दिपावली के कई दिन पहले ही लक्ष्मी के आगमन के लिए तैयारी प्रारंब हो जाती है लोग अपने घरों की सफाई करते हैं उन्हें यथा संभव सजाते हैं सफाई एवं सुद्धता वातावरण में जब दीपकों का प्रकाश किया जाता है तो अमावश्य की काली रात्री भी पूर्णिमा में परिवर्तित हो जाती है बाजारों में दुकानों की सजावट देखते ही बनती है इस अवसर प्राड़ लोग अपने इस ट्मित्रों के यहां मिस्ठान एवं उपहार प्रदान करके प्रेम एवं सोहार्थ बढ़ाते हैं तो यह था दिपावली पर एक निबंद अगर यह निबंद आपके लिए हैलपफुल रहा हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए थैंक्यू थैंक्स फॉर वाचिंग